इस फिल्म की शुरुआत में हम एक लड़के को देखते हैं, जो की अपमी काट लेकर सिटी में घूम रहा था। सड़नली उसे एक डॉग दिखाई देता है, तब वो बच्चा उस डॉग को अपने ही काट में दबा लेता है। और अगले दिन उस डॉग की फोटोग्राफ हर तरफ लगी हुई थी, और वो बच्चा फूड काट पर उसी डॉग को होट डॉग बना कर बेच रहा था। इसके बाद सीन कट होकर एलीज नामी लेडी पर शिफ्ट हो जाता है, जो की फोन पर किसी से कॉल करते हुए आगे बढ़ रही होती है। इस दौरान वो किसी से फोन पर कह रही थी कि उसे ये प्लेस बिलकुल भी पसंद नहीं है। और वो यहाँ पर नहीं रहना चाहती है। खैर बाते खत्म करने के बाद एलीज घर पर आ जाती है, जहाँ पर वो अपने डैड के हाथ में एक रिमोट को देखती है। एलीज के डैड का मानना था कि इस रिमोट का यूज करते ही काफी सारी चीजे बदलने लगेगी। मगर एलीज इन बातों पर बिलकुल भी ध्यान नहीं देती है। क्योंकि उसे ये सारी बाते बक्वाक ही लग रही होती है। मगर उसके डैड जैसे ही बटन प्रेस करते हैं, वैसे ही सारे लोग बदल जाते हैं। लेकिन उनकी पस्टी में बिलकुल भी चेंज नहीं आया होता है। और वो लोग ऐसा बिहेव कर रहे थे, जैसे वो सालों से ऐसे ही हो। इसके साथ ही वो एलीज को भी पहचान रहे हो जिसकी वजह से एलीज की हालत काफी ज्यादा खराब होने लगती हैं। इसी वजह से वो भाग कर वे में आने लगती हैं। दौरान में उसे प्रोफेसर नजर आते हैं, इसी वजह से वो उनसे हल्प भी मांगती है। मगर प्रोफेसर उसकी हल्प करने की बजाए रिमोट क help से ilyist को ही rabbit में तबदील करेते हैं क्योंकि इस तरह के सारे remote professor ने ही बना होते हैं इसके साथ ही वो 일이 के parents की memory से ये भी delete कर देते हैं कि उनकी कोई बेटी भी थी इसी तरह पहली कहानी end हो जाती हैं और यहां से start होती हैं second story हैं इस कहानी में हम जेरी नामी लड़के को देखते हैं, जो की अपनी लाइफ से बिलकुल भी खुश नहीं था, क्योंकि जॉब करके इतने ज्यादा पैसे नहीं मिल पाते थे, जिससे वो अपने एक्सपेंसिस को पूरा कर सकें. दौरान में जेरी कोलियोन नाम का शक्ष भी मिलता है, जिससे वो कुछ देर बाते करता है और इसके बाद वो अपने रूम में आ जाता है. रूम में आने के बाद जब वो रेडियो अन करता है, तब उसका रेडियो काम ही नहीं कर रहा था. इसीवजर से वो रेडियो लेकर बाहर जाता है। तब उसकी नजर एक शक्ष के पास जाती है। जो कि वे में बैटकर रिमोट, रेडियो और काफी सारी चीज़े सेल कर रहा था। इसीवज़ से जेरी भी काफी सस्ते में उससे रेडियो परचेस कर लेता है। घर आकर जब वो रेडियो को आउन करता है, तब उसे उसमें से एक लेडी की आवाजे आने लगती हैं, जो कि उसे बता रही थी, कि उसकी लाइफ में सारी प्रॉबलम्स हैं, और वो अपनी लाइफ से बिलकुल भी खुश नहीं हैं, लेकिन उसकी लाइफ में भी सारी अच्छे फ्रेंज बन जाते हैं, एक दिन जरी काफी ज्यादा परेशान होता है, क्योंकि उसे पैसों की सक्त जरूरत थी, तब रेडियो उसे बताती हैं, कि टेंशन मत लो, पैसे उसे मिल जाएंगे, जिसके बाद रेडियो गाइड करता हुआ, उसे एक रूम में ले जा जाता है, जहां पर वाकई ही काफी ज्यादा पैसा था, जरी वो सारा पैसा लेकर रूम की तरफ जाने लगता है, तब दौरान में ही उसे एक कपल भी नोटिस कर लेता है, वो देखते हैं, कि जरी के पास काफी ज्यादा पैसा है, खैर उनके जाने के बाद, रेडियो उन् मार डालना चाहिए, क्योंकि उन लोगों ने पैसों से भरा हुआ बैग तुम्हारे हाथों में देख लिया है, इसी के चलते तुम बुरी तरह फस सकते हो, मगर जरी किसी को भी मारने के लिए रेडि नहीं था, तब कुछ देर बाद वो शक्ष वापस से आकर, जरी से पैस लेकर निकलने वाला था, तब इतनी ही देर में एक लेडी भी वहाँ पर आ जाती है, जो कि जरी को बताती है कि वो उसे भी अपने साथ ले चले, क्योंकि लियोन उसे मारने के लिए उसके पीछे पड़ा हुआ है, क्योंकि उसे लगता है कि उसी ने उसके पैसे स्टील किय इस वजह से मजबूरन जरी को उसे साथ लेकर जाना पड़ता है। क्योंकि पैसों को देखकर उसके अंदर ग्रीड आ गई थी। और उसे लगता था कि इस पैसे पर सिर्फ इसी का ही कब्जा हो। नामी लेडी को देखते हैं, जो की call girl है, रेचल को एक शक्ष की call आती है, जिस वजह से वो उसके घर पर जाने लगती है, दौरान में हम लियोन को भी notice करते हैं, खैर बाद में वो उस लड़के के घर पर पहुंच जाती है, और जब वो उसके काफी ज्यादा close आ जाती है, त इसके बाद जब वो बात लेकर वापस आती है, तब उसे dead body के पास से हलचल महसूस होने लगती है, इसी वजह से जब वो pillow remove करती है, तब वो काफी ज्यादा शौक हो जाती है, क्योंकि वो शक्ष alive था, जो की उस lady पर attack कर उसे मार डालता है, क्योंकि वो कोई आम human नहीं, ब प्रोफेसर marriage कर रहा है, इसी के चलते night में उसके students मिलने आते हैं, अब क्योंकि प्रोफेसर काफी ज्यादा मजा किया थे, इसी वजह से वो इस बार भी अपने students से मजाक करने लगते है, खैर बाद में students उनसे पूछते हैं, कि वो 20 सालों से किस project पर काम कर रहे थे, जिसके जवाब में वो ये तो नहीं बताते हैं, कि वो किस project पर काम कर रहे थे, बलकि ये जरूर बताते हैं, कि उनका project completed हो गया था, खैर थोड़ी और बात चीत के बाद प्रोफेसर काम से निकल जाते हैं, उसी दोरान कैथी भी उन लोगों के लिए tea लेकर आ जाती है, कैथी को द लगता है कि प्रोफेसर बीस सालों से जिस project पर काम कर रहे थे, वो project शायद ये लड़की ही है, यानि प्रोफेसर ने बीस साल लगा कर कैथी की तरह ही एक robot बनाया है, इसी वजह से वो उस robot को open करके प्रोफेसर को ये surprise देना चाहते थे, कि वो कितने ज्यादा intelligent है, इसी के चलते वो कैथी की पूरी body ही open कर देते हैं, प्रोफेसर जब ये देखता है, तब वो काफी ज्यादा शौक हो जाता है, बिल्कुल उनके plan के मताबिक, लेकि उसके face पर खुशी नहीं, बलकि कुस्सा था, क्योंकि इन दोनों ने अपनी smartness के चलते, एक जिन्दा इनसान को ह रोबोट समझ कर उसे मार डाला था, इस तरह ये कहानी भी खत्म हो जाती है, जिसके बाद next कहानी स्टार्ट होती है, इस कहानी में हम एक डॉक्टर को देखते हैं, जो की hot dog लेने उसी shop पर जाता है, मगर जैसे ही वो उसे खाने वाला था, वैसे ही वो hot dog गिर जाता है, इस परा काम खत्म करने के बाद जब वो वापस लोट रहा था, तब उसे वे में उसी शक्ष की सोल दिखाई देती है, जिसे देखकर वो काफी ज्यादा डर गया था, खैर जब वो वे से जा रहा था, तब उसे वही vampire वाला लड़का नजर आता है, जो की उसे करीब में ही हो र परा कर वहां से भाग गया था, और अब हमें पता लगता है कि उस डॉक्टर ने भाग कर अपनी जान बचा ली, क्योंकि अगर वो ना भागता तो वो मारा जाता, बाद में वो सोल अचानक से उसके सामने आ जाती है, जिस वजह से इस डॉक्टर ये सदमा बरदास्त नहीं कर पाता है और वो मारा जाता है, इसी तरह करके ये कहानी भी खत्म हो जाती है, और अब बारी थी लास्ट स्टोरी की, इस कहानी में हम प्रोफेसर को देखते हैं, जिन्होंने कैथी की पूरी बाड़ी में बच्टर लगा कर रिच्वल के जरिये उसे वापस से अलाइव कर दिया गया होता है, जिसके बाद वो उससे मैरिज करते हैं, मूवी के लास्ट सीन में हम होट डॉग को सेल करने वाले शक्ष को देखते हैं, जो की एक क्रीप था, और इसी के साथ ये फिल्म यही पर एंड हो जाती है